हमारे पास एक क्वेश्चन अवेलेबल है, देखिए उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। मुझे किसी ने क्वेश्चन दिया है, क्वेश्चन अच्छा है, आ, मैं ट्राई करता हूँ आपको समझाने की। बाकी क्वेश्चन अच्छा लगे और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। क्वेश्चन को बोर्ड पर लिख कर समझाते हैं। क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है कि एक व्यक्ति के पास पाँच रुपया, दस रुपया और बीस रुपये की नोट है, ओके, जिनकी कुल राशि पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये है, जिनकी कुल राशि पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये है और जो प्रत्येक नोट की संख्या बराबर हो तो उसके पास कुल कितने नोट होंगे, यानी कि उसके पास नोटों की संख्या कितनी होगी। देखिए क्वेश्चन तो देखने में इजी है, पहले सॉल्व भी करके देख लेते हैं कितना इजी है। ठीक है, तो देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। पाँच का जो नोट है हमें नहीं पता है कितना है, तो हम फाइव फाइव एक्स मान लेते हैं। जो टेन का नोट है ये भी नहीं पता है कि कितना है, इसको भी हम एक्स मान लेते हैं। जो बीस का नोट है ये भी नहीं पता है, इसको भी हम एक्स मान लेते हैं। टोटल इनका योग कितना हो जा रहा है, पंद्रह सौ पचहत्तर रुपया। ओके, तो अब ये देखिए इसको हम आपस में जोड़ लेंगे, क्योंकि टोटल ये जो नोट है ना, कितने नोट है हमें ये नहीं पता है। अब हम कैलकुलेट करते हैं तो पैंतीस एक्स इक्वल्स टू पंद्रह सौ पचहत्तर। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। टोटल आ, मतलब नोट हमको नहीं पता, भी नोट हम निकाल रहे हैं। अब यहाँ पर जब हम निकालेंगे x की वैल्यू, x की वैल्यू जब निकालेंगे तो ये थर्टी फाइव आकर के इधर डिवाइड हो जाएगा, पंद्रह सौ पचहत्तर अपान थर्टी फाइव। इसको सॉल्व कीजिए, इसका सॉल्यूशन हो जाएगा ना, ये फोर्टी फाइव बार में कट जाएगा, यानी कि x की वैल्यू हो जाएगी आपकी फोर्टी फाइव। कुल कितने तरह के नोट हैं, एक दो तीन, तीन तरह के नोट हैं। तो ये x का मान एक निकल गया और जो मुझे एक नोट का मतलब प्राइस, मतलब एक नोट की संख्या निकल गई, तो तीन नोट की संख्या कितनी हो जाएगी। जब तीनों नोट का आ, संख्या बराबर है तो हम क्या करेंगे, अब x multiply three, क्योंकि तीन नोट का निकालना है, तीन नोट का निकालना है तो x multiply three, तो x का वैल्यू कितना दिया है forty five multiply three equals to one thirty five, यानी कि जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एक सौ पैंतीस, यानी कि टोटल नोट की संख्या हो जाएगी एक सौ पैंतीस। ऐसे क्वेश्चन पाने के लिए हमारे साथ जुड़ जाइए, क्योंकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो आपके पास नोटिफिकेशन समय से पहुंच जाए। ओके।